हाय दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी लोग का स्वागत है हमारे YouTube channel Sarvesh Electrician में। आज मैं आप सभी लोग के बीच में एक ऐसी किट बनाने जा रहा हूं, यानी तैयार करने जा रहा हूं, जो कि आप लोग का कोई सा भी LED BULB ख़राब हो तो उसे यह किट मात्र दो मिनट में Repair कर सकती है। यानी इस किट की मदद से आप कोई सा भी LED BULB को मात्र दो मिनट में घर पर ही Repair कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आप लोग को बताते हैं कि इस किट को बनाने में यानी तैयार करने में क्या-क्या सामग्री लगेगी वो भी बताएंगे आप लोग को। और इस किट को तैयार कर कर आप लोग को हम दिखाएंगे और LED BULB को कैसे इस किट से Repair किया जाता है वो भी बताएंगे। तो आप लोग हमारे video बने रहे ताकि आप लोग भी आसानी से इस किट को घर पर ही बनाकर कोई सा भी LED BULB repair कर सकते हैं मात्र दो मिनट में। यानी कि यह बहुत काम की चीज़ है दोस्तों। और हमारे video को लास्ट तक देखें ताकि आप लोग भी आसानी से इस किट को तैयार कर कर LED BULB को घर पर ही Repair कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आप लोग को बनाकर दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारे पास जो सामग्री है हम आप लोग को दिखा रहे हैं। ये देखिए, यानी कि हमारे पास जो किट को बनाने में सब सामग्री यूज किया जाएगा वो आप लोग को हम दिखा रहे हैं। ये देखिए, तो चलिए हम आप लोग को एक एक कर कर दिखा देते हैं। यानी ये देखिए, प्लग में कुछ वायर लगा हुआ है, आप लोग लगा लें इसी तरह। ये देखिए, इसी तरह हम पहले से ही लगा चुके हैं, इसे एक साइड रखते हैं। और उसके बाद आप लोग को यह दो पिन चाहिए, आप लोग कहीं से भी ले सकते हैं। कंटिन्यूटी टेस्टर में आप लोग को ये मिल जाएगी दो पिन। तो इसमें हम दो वायर लगा दिए, एक ब्लैक और एक रेड, यानी लाल वाला और काला वाला, दोनों वायर लगा दिए हैं। तो आप लोग भी इसी तरह लगा लें ताकि इसमें प्लस माइनस का कनेक्शन किया जाएगा। तो इसे हम एक साइड रखते हैं। और ये देखिए, आप लोग को यह किट मिल जाएगी मार्केट में दस या पंद्रह रुपए का LED Kit जो अंदर का होता है, आप लोग मांग सकते हैं तो मिल जाएगा। यानी हम एलईडी से ही एलईडी को Repair करने का यह किट बना रहे हैं। तो ये देखिए, यानी ये देखिए किट एलईडी का हो गया और उसके लिए यह LED BULB आप लोग को मिल जाएगा। ये देखिए मिल जाएगा, तो आप लोग ले सकते हैं। और इसमें एक डायोड लगेगा, ये देखिए ये डायोड आप लोग लगा सकते हैं एक। और यह हीटिंग प्लेट है, आप कोई सा भी पुराने एलईडी का निकाल कर लगा सकते हैं। तो चलिए हम तैयार करते हैं और इन सब का कनेक्शन करते हैं और कर कर आप लोग को फिर दिखाते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, हम किट का कनेक्शन यानी एसएमडी से कर दिए हैं, आप लोग को हम दिखा रहे हैं। ये देखिए, जब हम इसका कनेक्शन किए तो आप लोग को नहीं दिखाएं ताकि वीडियो लंबा हो सकता है, इसी वजह से। तो चलिए दोस्तों, हम एक बार आप लोग को समझा देते हैं, उसी तरह आप लोग कनेक्शन कर लीजिएगा इसका। यानी देखिए दोस्तों, हमारे पास जो यह प्लग वाला वायर था न्यूट्रल फेस का, तो इसका कनेक्शन हम किट के यहाँ पर किए हैं न्यूट्रल और फेस में। इसी तरह आप लोग भी कर लीजिए। और ये देखिए हमारा जो प्लस माइनस वाला वायर है, यानी हम प्लस वाले में एक डायोड लगाए हुए हैं। ये देखिए आप लोग को हम दिखा रहे हैं, यानी प्लस वाले में हम एक डायोड लगाए हुए हैं ताकि इधर इधर से इधर करंट जा सके और इधर से इधर ना जाए। जबकि हम दूसरा LED BULB चेक करें तो इसका यह जले और यहाँ पर करंट ना जाए, इसी वजह से हम ये लगाए हुए हैं, डायोड लगाए हुए हैं। तो यानी एक डायोड आप लोग प्लस में लगा लीजिए। और ये देखिए ब्लैक वाला वायर है जो माइनस वाला है, इसका कनेक्शन हम इस साइड एसएमडी में माइनस में कर दिए और डायोड का प्लस में कर दिए। तो इसी तरह आप लोग भी कनेक्शन आसानी से कर लीजिए। यानी कि ये हमारा किट बनकर तैयार है। और आप लोग ऐसी डिब्बी में इसको सेट कर लीजिए ताकि करंट आप लोग को ना लगे। आप लोग को ये मार्केट में डिब्बी मिल जाएगी दस या पाँच रुपये का। तो इसी तरह दोनों साइड छेद कर कर इसमें सेट कर लीजिए। तो चलिए हम इसे यहाँ पर यानी जो टेप लगाए अंदर दोनों साइड वाला, हम इसी में सेट कर लेते हैं। और सेट कर कर आप लोग को एक बार चेक कर कर दिखा देते हैं। तो चलिए हम इसे पैक कर लेते हैं ऊपर से। ये देखिए इस तरह, यानी ये हमारा किट बनकर रेडी हो गया, एकदम बिल्कुल तैयार हो गया। इससे एक बार हम चेक करके दिखा देते हैं अपने बोर्ड में कि कैसे एक काम करता है। यानी तो ये देखिए हमारे पास जो बोर्ड है, हम इसी में आप लोग को चेक करके दिखाएंगे। तो चलिए इसका प्लग हम यहाँ पर खोस देते हैं और खोसने के बाद आप लोग को इसे एक बार स्विच ऑन कर कर ये देखिए हम स्विच ऑन करेंगे तो यहाँ पर यह यानी एसएमडी जलने लगेगा। तो इसी जब ये जलेगा तभी काम करेगा। तो चलिए हम इसे आप लोग को कोई सा भी LED bulb repair करके दिखाते हैं। यानी यह ऐसा किट बनाए हैं आप लोग को कि इससे आप लोग ख़राब LED BULB को पहचान कर सकते हैं कि आपका LED BULB ख़राब है या नहीं है। और इससे इस किट से मदद से आप लोग LED BULB को Repair कर सकते हैं बिल्कुल आसानी तरीके से। तो चलिए हम एलईडी LED BULB को Repair कर कर आप लोग को हम दिखाते हैं। तो इसे आप करते हैं, तो इसे हम एक साइड कर लेते हैं निकाल कर। तो चलिए ये देखिए हमारे पास जो बोर्ड है हम आप लोग को दिखा देते हैं। इसमें यह हमारा सीरीज बोर्ड है, तो हम इसी में आप लोग को LED BULB को एक बार Repair करके दिखाएंगे उस किट से। तो ये देखिए हमारा ये जल रहा है, तो इसमें हम लगाने जा रहे हैं LED BULB को।
यानी हमारे पास ये LED BULB है तो हम इसी को पहले चेक करेंगे। आप लोग को करके दिखा दे रहे हैं चेक। ये देखिए यहाँ पर लगा देते हैं और यहाँ से स्विच को ऑन करते हैं और ये देखिए हमारा LED BULB यानी जल रहा है, बुक बुक कर रहा है, यानी कि यह ख़राब हो चुका है। इसी को हम किट की मदद से Repair करेंगे। Repair करने लायक रहेगा ऊपर से तो किट से Repair कर सकते हैं और अंदर से नहीं करने लायक रहेगा तो आप लोग को पिछले video में बनाया कि अंदर से कैसे LED BULB को Repair किया जाता है, आप लोग देखकर Repair कर सकते हैं। तो चलिए इसी को हम Repair करते हैं। तो इसका ऊपर वाला भाग हम खोल लेंगे यहाँ से। ये देखिए यहाँ से हम इसका ऊपर वाला भाग खोल लिए और खोलने के बाद आप लोग को करना क्या है कि सबसे पहले आप लोग को एक वायर यहाँ का प्लस और माइनस वाला हटा लेना है, तभी किट से चेक करना है आप लोग को। तो चलिए यहाँ से हम प्लस माइनस वाला वायर को हम यहाँ से एक बार हटा लेते हैं ऊपर से सोल्डरिंग की सहायता से। ये देखिए यहाँ से, ये देखिए हटा लिए। और हटाने के बाद हम इसे आप लोग एक बार ऊपर से ही ऐसे ही एसएमडी को हम किट की मदद से चेक करेंगे। एसएमडी को इसे या यानी कि हमारी एसएमडी सही है कि ख़राब है, इसे हम चेक करेंगे। तो चलिए हम एक बार आप लोग को चेक करके दिखाते हैं किट की मदद से। यह हमारा किट है तो हम इसका वायर खोज देंगे। ये देखिए, तो इसका वायर हम यहाँ पर प्लग में खोजते हैं इसमें यानी सीरीज में, और इसी की मदद से हम आप लोग को चेक करके दिखाएंगे। तो चलिए हम एक बार आप लोग को चेक करते हैं कि हमारा यह एसएमडी सही है कि नहीं किट की मदद से। यह जो किट है इसमें हम जो प्लस और माइनस वाला निकाले हैं पिन, इसी की मदद से चेक करेंगे। तो ये देखिए हमारा जो ये माइनस है और ये प्लस है, तो हम इसे चेक करते हैं, देखते हैं हमारा यह एसएमडी सही है कि नहीं। यानी ये देखिए हमारा यह जो किट हम बनाए हुए हैं वो बता रहा है कि हमारा एसएमडी यह सही है। और इसको दोनों वायर को चेक करने के लिए यानी वोल्टेज चेक करने के लिए आप लोग को इसे प्लग अरे होल्डर में लगाना होगा, तभी जाकर यह बताएगा कि आपका यह वोल्टेज दे रहा है कि नहीं। तो चलिए हम ऊपर का भाग चेक कर लिए कि यह हमारा एसएमडी सही है और अंदर का आप चेक कर कर दिखाते हैं इस किट की मदद से। तो चलिए हम यहाँ पर ये देखिए इसे हम यहाँ पर लगाएंगे होल्डर में, आपके पास जो सीरीज बोर्ड सॉरी दोस्तों सीरीज बोर्ड है उसमें लगाएंगे, यहाँ पर लगाएंगे और चेक करेंगे कि हमारा यह वोल्टेज दे रहा है कि नहीं। इसे हम यहाँ पर लगा लेते हैं।
तो यानी एस एस एम डी को यहाँ पर कर लेते हैं, ये देखिए यहाँ पर कर लेते हैं और इसे हम यहाँ से ऑन करते हैं। ऑन कर लिए और हम इसमें जो वायर आया है LED BULB के अंदर से, यानी कि ये वाला, तो हम इन्हीं दोनों पर चेक करेंगे। तो प्लस वाला को प्लस पर लगाएंगे, माइनस वाले माइनस को। अगर हमारा वोल्टेज आएगा तो हमारा ये एलईडी का एमसीडी जो किट का है यह जलेगा। तो चलिए हम आप लोग को दिखाते हैं। ये देखिए, यानी कि हमारा यह अंदर से ख़राब है। देखिए हमारा जो भुकभुका रहा है इधर साइड में जो हम किट बनाए हुए हैं, यानी अंदर से यह किट ख़राब हो चुका है, वोल्टेज सही नहीं दे रहा है, यानी कि इसे आप लोग को अंदर से Repair करना होगा। तो चलिए दोस्तों, इसे कैसे अंदर से Repair किया जाता है हम आप लोग को पिछले video में बनाए हैं। तो चलिए हम दूसरा LED BULB को Repair करके इससे दिखाते हैं। तो आप लोग Repair कर सकते हैं इसी तरह। तो इसे हम एक साइड रखते हैं और इसको हम होल्डर में लगा लेते हैं और इसका वोल्टेज चेक कर लेते हैं किट की मदद से। ये देखिए, और यहाँ से हम स्विच को ऑन कर देते हैं। और हाँ दोस्तों, जब भी आप लोग इस किट की मदद से अंदर का वोल्टेज चेक करें तो इस प्लग को निकाल दें, इसका कोई मतलब नहीं है। बस आपको एसएमडी चेक करना है कि हमारा वोल्टेज दे रहा है कि नहीं किट, ये ध्यान रहे आप लोग को जब भी चेक करें। तो चलिए दोस्तों, हम यहाँ से वोल्टेज को चेक करते हैं, यानी हमारा वोल्टेज आ रहा है कि नहीं किट में। तो चलिए यहाँ पर हम लगाते हैं प्ल-, प्लस वाले को प्लस पर, माइनस वाले को माइनस पर। ये देखिए, यानी कि हमारा यह किट अंदर से बिल्कुल सही है, बस इसका एसएमडी ख़राब है। ये देखिए, तो चलिए दोस्तों, हम इसका एसएमडी दूसरा लगाकर आप लोग को इस बल्ब को Repair कर कर दिखा देते हैं। ये देखिए, यानी कि हमारा यह ऊपर का भाग यानी एसएमडी ख़राब हो चुका है, अंदर का जो किट है ये बिल्कुल सही है, वोल्टेज पूरी अच्छी तरह दे रहा है। बस आप लोग को एसएमडी चेक, एसएमडी चेंज करना है। तो चलिए दोस्तों, हम एसएमडी चेंज कर कर आप लोग को दिखा देते हैं इसी का। तो चलिए हम एसएमडी यानी LED BULB का एसएमडी चेक कर दिए, अरे चेंज कर दिए हैं। ये देखिए हम आप लोग को दिखा रहे हैं। तो चलिए हम आप लोग को होल्डर में लगा कर इसे जला कर दिखा देते हैं। यानी यहाँ से हम स्विच को ऑन करते हैं। ये देखिए, यानी कि इस किट की मदद से हम इस LED BULB को मात्र ऊपर से ही Repair करना सीख गए। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह तो आप करते हैं। यानी इस किट की मदद से आप लोग कोई सा भी LED BULB को ऊपर या अंदर खराबी है जो इस किट की मदद से Repair कर सकते हैं आप लोग। तो आप लोग इस किट को अपने घर पर ही बना लें और कोई सा भी LED BULB मात्र 2 मिनट में Repair कर सकते हैं। अगर आप लोग को हमारा यह किट बनाने का video अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि जो भी video डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी तक पहुंचे। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई video लेकर अगली video में।